हेलो गेमर्स वेलकम टू नियू एपिसोड ओफ सिख वारियर गेमिंग नियूज वीकली सिख वारियर रिपोर्ट अभी तक मुझे ढंग से समझ नहीं आए कि क्या नाम रखें बट नेवर देलेस वेलकम बाक टू चैनल और वेलकम बाक टू दिस वीडियो तो गाइस अगर दो से भी हम कुछ बड़ी बड़ी ख़भरों के साथ आए हैं आपके पास तो गाइस की जो सबसे वड़ी खभर है हम उसके बारे में बात करते हैं जी आँ दोस्तों आप सभी का चाहेता केम हमारा चाहेता केम केम वयारें घाल रिवील it's new agent and the new map called Icebox जी यहां दोस्तों, the new agent is called Sky and the new map is called Icebox और यह दोनों चीजें Act 3 में आ रही है जो agent है, जिसका नाम is Sky वो फर्स डे से अवेलिबल नहीं होगा because Valorant wants to make everything smooth ऐसा नहीं होना चाहिए कि नए agent के साथ बहुत सारी चीजें kind of game breaking हो जाएं because it's an e-sports title so they don't want to break their game बहुत सारे bugs भी निकलते हैं, बहुत सारी चीजें भी लोग find out करते हैं जो उनके developers ने इतना testing में नहीं पकड़ा होगा तो इसलिए अभी Act 3 की starting में सिर्फ और सिर्फ नया map आ रहा है इसके बाद, later in the Act, comes the new agent called Sky तो बात करते हैं guys, Valorant की फिर से तो Valorant ने अपने Middle East और North African servers को officially announce कर दिया है कि ये आ रही है Act 3 की starting में जियां दोस्तों, आप लोग भी excited थे कि Indian servers आएंगे हम भी excited थे Indian servers आएंगे बट थोड़े सी disappointment कि Indian servers आएंगे जरूर बट अभी Act 3 की starting में नहीं आ रहे है Act 3 की starting में Middle East servers आ रहे हैं जिसमें आपको camping देखने को मिल सकती है मुझे भी I think camping देखने को मिल सकती है क्योंकि हम लोग North India में रहते हैं और North Indians का जो connection है वो Middle East में काफी अच्छा रहता है और Singapore से तो काफी camping हमें देखने को मिल सकती है तो अब हम बात करते हैं अपने तीसरे न्यूस की तो AMD ने अनाउंस किये हैं अपने लेटेस राइजन फोर्थ जनरेशन प्रोसेसर जो की वो क्लेम कर रहे हैं has the best single-threaded performance and the gaming performance AMD ने इतना बड़ा क्लेम कर तो दिया है कि जितने भी प्रोसेसर हैं उसमें से सबसे best single-threaded performance और gaming performance इन प्रोसेसर की है बट अभी तक यह प्रोसेसर लांच नहीं हुए यह सिर्फ रिवील हुए है तो वी कैन ओनली जस्ट वेट फॉर देश्मार्क्स तो कम और उसके बाद हम लोग हुद डिसाइड कर सकते हैं कि क्या AMD का क्लेम अक्चल में सही है या नहीं और इसकी जो प्राइस रेंज है वह स्टार्ट हो रही है तो नाइट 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 वना लेते हैं AMD आपको पता चल जाएगा हम भी पता चल जाएगा तो हम बात करते हैं अगले न्यूस की तो जो अगली न्यूस है वह है Call of Duty की Call of Duty का सीजन 6 आया है उसमें बहुत सारी चीजें एड हुई थी जिससे की कुछ बग्स भी हैं बग्स भी निकले हैं उस बग्स को यूज करके बहुत सारे गेमर्स इसको एक्स्प्लॉइड कर रहे हैं उसमें अनलिमिटेड स्टन्स और स् जिससे की आप अनलिमिटेड टाइम स्टन्स पहक सकते हो उपनेंट पे अपके स्टन्स खातम नियोंगे इस अब हम बात करते हैं इंडिया की दो मोस्ट फेवरेट गेम पबजी जो है वह अपना नया सीजन सीजन 9 लेके आरहा है अलोंग वेद अन्यू मैप जिसका नाम है तो जो नया मैप है वो आ रहा है 21st October को on PC and consoles को consoles में आ रहा है 29th October को इसका जो trailer है वो आप देख सकते हो this actually looks good but वही बात है यार PUBG PC still needs drastic changes so that it becomes enjoyable again so guys अपनी अगली news की हम बात करें तो एक news article में ये चीज मेंशन थी कि PS5 का digital edition बहुत ही जानी मानी news website है जहां पर ये चीज मेंशन थी कि PS5 का जो digital edition है वो इंडिया में release नहीं हो क्योंकि मैं तो digital edition लेने वाला था इन्हों लगता है सुन लिया और PS5 को जो digital edition है वो अभी launch नहीं हो रहा है इंडिया वे ऐसा सुनने में आया है और PS5 का जो disc version है वो पड़ेगा आपको around 55,000 रुपीज का कहां डाकर डालना चलना है गाईस बताओ आप लो comment section बताओ कहां डाकर डालने जाया जाये देखते हैं हम कि यह जो news article है यह सच है या नहीं कुछ कुछी दिनों में हमें पता चल जाएगा क्योंकि PS5 का जो release date है वो पास आ रही है worldwide 19 November को I think release हो रहा है and US में I think 12 November को release हो रहा है so let's see तो guys अब हम बात करते हैं दुनिया के सबसे बड़े e-sports tournament की the international तो जी यहां दोस्तों Dota 2 का सबसे बड़ा tournament the international इसका price pool 40 million dollar से भी जादा का है जो की अभी reveal हुआ है 40 million dollar से भी जादा this is the biggest e-sports price pool in the world तो guys हम बात करते हैं अपनी आखरी news की तो यह जो news है यह फॉल गाइस season 2 की तो जी यहां दोस्तों जैसे कि आपको मैंने पिछली news में बताया था फॉल गाइस का season 2 में एक नया mode add हुआ है जिसका नाम है gauntlet mode पिछला जो season था है जब game launch भी थी तो इसमें बहुत सारे अलग-अलग rounds अलग-अलग shows होते थे इनमें कुछ ऐसे rounds भी होते थे जिसमें आपको किसी तीन-चार लोगों की team में डाल देते थे और यह एक team game मन जाता था जिसमें obviously कोई coordination तो होता नहीं था क्योंकि सब लोग random होते थे फिर इसमें थोड़ा सा problem आता था था ना कि आपकी team की वज़े से आप फार गये तो इसलिए इसमें एक gauntlet mode add किया है जिसमें कि कोई भी team game नहीं होगा कोई भी team game वाला round नहीं होगा और आपको किसी और player के साथ pair up नहीं करेंगे सब लोग solo रहेंगे and they need to win that special crown sounds exciting क्योंकि मैंने भी कुछ ऐसे rounds हारे हैं जिसमें की team good gober कर देती है मैं तो पूरी 100% कोशिश कर रहा होता था but team good gober कर देती थी कोई बात नहीं अब मुझे पता है कि मुझे gauntlet mode खेलना है fall guys season 2 म I hope you guys enjoyed इस हफते की बड़ी gaming news अगर आपको यह news अच्छी लगी हो तो जरूर subscribe करना channel को and like करना इस video को comment section बताओ आप किस news को लेकर जादा excited हो और साधी साथ अगर आपके पास भी कुछ ऐसी news है जो कि आप share करना चाहते हो इस platform पे तो आपको हमारे discord link description box मिल जाएगा वहां पर send gaming news का एक text channel है वहां से आप हमें gaming news भेज सकते हो so thank you so much for watching guys take care and I'll see you on my live streams channel को subscribe कर ना मत भूलना thank you so much take care bye bye झाल